तो बच्चों, आज हम मैथिली शरण गुप्त द्वारा रचित कविता कैकई का अनुताप पढ़ने जा रहे हैं। यह वीडियो क्लास टेंथ के लिए है। इस वीडियो को मैं दो तीन भाग में बनाऊंगी और यह इसका पहला पार्ट है। तो आइए सबसे पहले जान लेते हैं मैथिली शरण गुप्त के बारे में, जिन्होंने इस कविता की रचना की है। मैथिली शरण गुप्त का जन्म झांसी के एक प्रतिष्ठित परिवार में हुआ। प्रतिष्ठित मतलब सम्मानित परिवार में हुआ। राम भक्ति और काव्य रचना की प्रवृत्ति उन्हें पिता से उत्तराधिकार में प्राप्त हुई। मतलब वो अपने पिता से काफी प्रेरणा, मतलब उनके जो पिता थे उनके लिए प्रेरणा के स्रोत थे और यही उनको अपने ये जो क्वालिटी है उनको अपने पिता द्वारा वसीयत में मिली थी। उनकी कविता में देश प्रेम तथा राष्ट्र प्रेम होने के कारण उन्हें राष्ट्र कवि कहकर पुकारा जाता है, सम्मान दिया जाता है। मैथिली शरण गुप्त बहुत समय तक संसद के मनोनीत सदस्य भी रहे, मतलब वो सांसद भी रहे, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट भी रहे। आरंभ में गुप्त जी ब्रजभाषा में लिखे लिखते थे। बाद में उन्होंने महावीर प्रसाद द्विवेदी की प्रेरणा से खड़ी बोली में कविता लिखी। गुप्ता जी के गुप्त जी के पुराण कथाओं पर आधारित काव्य रचना में अपने समय में जीवन का सुंदर चित्रण किया है। विश्व बंधु की भावना, राष्ट्रीयता और भारत के गौरवशाली अतीत के को प्रकाश में लाना, नारी के प्रति सहानुभूति तथा करुणा इनके काव्य की मुख्य विशेषताएं थी। मतलब ये जो कविताएं लिखते थे उनमें भारत के जो हमारे भारत ने जो इस दुनिया को दिया और उसके जो सबसे जो रिच पीरियड जो था भारत का, उसके बारे में इनकी कविताओं में देखने को मिलती है। नारी के ऊपर अच्छा व्यवहार और इनके प्रति सम्मान तथा और भी राष्ट्र के प्रति प्यार, यह सब उनकी रचनाओं में देखने को मिलता है। इनकी भाषा में तत्सम शब्दों की बहुलता है, बहुत सारे तत्सम शब्द देखने को मिलते हैं। उनकी प्रमुख काव्य रचनाएं हैं रंग में भंग, जयद्रथ का वध, भारत भारती, यशोधरा धरा और साकेत। तो आइए अब हम बढ़ते हैं कविता की ओर, जिसका नाम है कैकई का अनुताप।
तो उससे पहले हम जान लें कि यह कविता आ, किस समय की है और किस संदर्भ में कहा जा रहा है। तो कैकई का अनुताप जो है, गुप्त जी का यह महाकाव्य साकेत से लिया गया है और साकेत जो है वो क्या है, श्री राम की नगरी अयोध्या का दूसरा नाम था है। इस काव्य में, इस कविता में अयोध्या में घटने वाली घटनाओं को केंद्र में रखकर राम कथा की राम की कथा कही गई है। इस कवितांश में उस समय का वर्णन है जब कैकई वनवास राम वनवासी राम को घर वापस जा, जाने के लिए अनुरोध करती है। तो यहाँ पे कवि कहते हैं कि ये जो साकेत है जो ये जो रचना है जो कि मैथिली शरण गुप्त ने लिखा है, उसमें किस चीज के बारे में बताया गया है? यह अनुताप, ये साकेत के कैकई अनुताप के उस अंश का वर्णन यहाँ पे किया गया है। मतलब साकेत तो बहुत बड़ी किताब है, लेकिन ये जो कविता है उस समय का है, इस समय का अंश है, इसमें वर्णन है जब कैकई राम को वनवास से लौटने का आग्रह करती है। राम को वनवास किसने भेजा था? राम वन कैकई के कहने पे दशरथ के द्वारा भेजे गए थे। दशरथ कौन थे? वे राम के पिता थे और कैकई जो थी दशरथ की चहेती पत्नी थी। और कभी किसी समय में दशरथ ने उनको कैकई को तीन वरदान देने का प्रण किया होगा। जब राजा दशरथ ने राम, क्योंकि राम सबसे बड़े पुत्र थे, उनको राजा घोषित किया तो यह बात कैकई से सहन नहीं हुई और उन्होंने दशरथ से वो वर मांगे। उसमें उन्होंने राम को वनवास और भरत को जो कि कैकई का सगा पुत्र था उसको राज मिले, ऐसा उन्होंने वर मांगा। दशरथ बहुत ही दुखी हुए और बहुत ही भारी मन से राम को वनवास जाने का आदेश दिया और राम ने भी पिता के आदेश का पालन किया और वन को चले गए। बाद में कैकई को इस बात से बहुत ही पछता पश्चाताप हुआ और वह भरत और अयोध्यावासी के साथ जाकर राम को वन से वापस बुलाने के का आग्रह करती है। यह प्रसंग उसी समय का है और इस पूरे कविता में कैकई अपराध बोध से ग्रसित है।
तो आइए सबसे पहले कुछ पंक्ति पढ़ते हैं और उसका अर्थ समझने की कोशिश हम करते हैं। यह सच है तो अब लौट चलो तुम घर को। चौंके सब सुनकर अटल कैकई स्वर को। सबने रानी की ओर अचानक देखा। वैधव्य तुषारावृता यथा विधु लेखा। बैठी थी अचल, तथापि असंख्य तरंगा। वह सिंगी अब थी हाहा गौमुखी गंगा। तो इसका हम मतलब समझने की कोशिश करते हैं। उससे पहले कुछ कठिन जो शब्द हैं उसका आ, मतलब समझते हैं। अटल मतलब दृढ़, कैकई स्वर मतलब कैकई की आवाज, तुषारावृता कोहरे से ढकी हुई, वधु विधु लेखा चांदनी की किरणें, अचल मतलब स्थिर, तथापि तो भी, असंख्य तरंगा मतलब अनगिनत लहरें, गौमुखी गौमुख जो स्थान जहां से गंगा नदी निकलती है, और सिंही मतलब शेरनी। तो आइए इसका, इन पंक्तियों का अर्थ हम समझते हैं। इन पंक्तियों में कैकई अपराध बोध से ग्रसित दिखाई देती है। वह राम को वनवास से वापस अयोध्या लौटाने का आग्रह कर रही है। कैकई ने कैकई भरत और बाकी अयोध्यावासी के साथ वन में राम को मनाने जाती है। कैकई के मुख से कही बात सुनकर, जब वह आग्रह करती है राम को घर वापस आने का, यह बात सुनकर उपस्थित सारे अयोध्यावासी और सभा के लोग चकित रह गए। यह सच है, अब लौट चलो तुम घर को, अर्थात मैं भरत की महानता और उसके मन में तुम्हारे प्रति जो प्यार है उसको नहीं समझ पाई। यह बात कैकई किसको बताती है? राम को बताती है। मेरी यह मूर्खता को भुलाकर अयोध्या लौट चलो तुम, और जो तुम्हारे लिए वनवास मांगी थी उस मूर्खता को भुला जाओ। विधवा कैकई श्वेत वस्त्र में ऐसी प्रतीत हो रही थी मानो कोहरे ने चांदनी को ढक लिया हो। स्थिर बैठी होने के बाद भी उसके मन में विचारों की अनगिनत तरंगें उठ रही थी। कभी ईर्ष्या और घमंड से चूर और शेरनी प्रतीत होने वाली रानी कैकई गौमुख से निकलने वाली गंगा नदी के समान शीतल और शांत दिख रही थी। यह सब कैकई के मुख से सुनकर सभा के सभी लोग चौंक उठे।
अब आगे की पंक्ति पढ़ते हैं हम। हाँ जनकर भी मैंने नहीं भरत को जाना, सब सुन ले तुमने स्वयं अभी यह माना, यह सच है तो फिर लौट चलो घर मैया। अपराधी मैं हूँ तात तुम्हारी मैया। बच्चों इस वीडियो को मैं फिर से दूसरे रिकॉर्डिंग में करूँगी क्योंकि इसका समय पूरा हो गया है।